सो हलो फ्रेंट्स वैलकम टू मैं यूट्यूब चैनल बेरुके के प्रेटिक्शन का इसका है तो आप सम्मेदे की बहुत अच्छे होंगे तो दोस्तों आज हम बात करने वाले पकिस्तान सुपर लिग सब्सक्राइब चैनल को लाइक करते चले तक हर वीडियो की जनकारी आपको पूरी मिलती रहे तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारा स्कीन पर हमारा वाट्सअप नमर दिया हुआ है आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं जिससे आपको टॉस मैस सेशन की जनकारी आपको दी जाएगी और हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमारा नंबर मेंसन किया हुआ है बढ़ते हैं चलते हैं मैच की और आज का मैच 16 मार्च को खेला जाएगा इंडिया टाम के कॉल्टिंग साम के साथ बच के 30 मिन पर यह मैच स्टार्ट होगी यह मैच के लिए गरद वही दूसरी टीम अगर पिसावा जालमी की बात करे हैं तो जहां पांच मैच समसे तीन मैच जित के आ रही है तो दो मैच चार के आ रही है अगर एट वह जालमी दो मैच से आगे चल रही है अब आगर बढ़ते हैं फिर जाद देर ना करते हुए दो टीमों का टीम कमपीजन करते हैं लास्ट तीन मैचेज में क्या का एक्सपेक्टेशन देखने को मिल सकते हैं तो पहली कमपीजन वीनिंग परसंट जज की बाद करें तो जहां पे इसलामाबाद नाइटट का 30% देखने को मिल रहा है तो इपशावार जालमी का 50% देखने को मिल रहा है स्कोर की बात कें तो इसलामाबाद उनाइटट का 165 है तो इसलामाबाद उनाइटट का 163 है तो इसलामाबाद उनाइटट का 220 है तो इसलामाबाद उनाइटट का 90 है तो इसलामाबाद उनाइटट का 90 है तो इसलामाबाद उनाइटट का 90 है तो इसलामाबाद उनाइटट का है जी संसाइन रहेगी 31.8 डिग्री सेल्सियस देखने को मिल सकती है अगर हुमिडिटी की बात के तो 35 परसेंट रहेगी जीरो परसेंट वर्षा होने की चांस रहेगी तो यह रहें आज का मैच के वेदर की रिपोर्ट चलते हैं पीच की और आज का मैच स्पीच पर कैसा होन हैं जो हर एक मैच काफी जवदर्स हुई है अगर इस पीच की सरफेस की बात के तो यहां पर जो भी टीम अगर टॉस जित के बैटिंग करती है तो इस टीम की मैच जितने के प्रिविलिटी ज्यादा बन सकती क्योंकि डिफेंड में काफी अच्छे रान स्कोर बनाए जा सक सकते हैं और चेज करने वाली टिम की बात के तो यहां पर सकती है जेश भी हो सकती है इस पीच पर बाट जो भी टीम अगर चेश कर यह वह ट्यादा ओनी चाहिए तो इसलिए मैच काफी अच्छे और हैं इस पीच बीचितने को मिल रही है जैकपॉट वी हो रही है प्लस मे चेक करते हैं तो पहली टीम इस्लामाबाद इनाइट की बात के तो नो डॉट काफी जवदर्स टीम है बैटिंग लाइनप और बॉलिंग लाइनप देखें तो दोनों का कंबिनेशन जो तर देखने को मिल सकता है अगर अगर स्टाट अप की बात के तो कुछ खास परफॉर्मंस देखने को नहीं मिल रही थी बाट बीच में कुछ मैच काफी अच्छा वर्म में आ चुकी है अगर दूसरी टीम पेसावजानमी की बात करें नो काफी अच्छी टीम में दोनों के अगर खासियत की बात के तो इस्लामाबाइब काफ़ी बीट कर सकते हैं तो यह दिलचस्प होगा कि कुई इलमिनेटर मैच है जो भी अगर मैच जितती है तो वो आगए फिर से मैच एक और मैच खेलेगी इलमिनेटर टू के साथ करते हैं अब चलते हैं दो की प्लेयर की बात करते हैं तो पहली टीम इस्लामावर्ण रियाज इति के प्लेयर की बात करते हैं तो आज में कापि अच्छा परफॉरमेंस कर सकते हैं अब ज्यादे देर ना करते हुए चलते हैं वीनार की और देखा जाए तो इस्टाटिक्स को मत दे नज़ा रखते हुए इस्लामाबाद उनाटेट हमारी स्टाफ से स्ट्रॉंग की मैच जितने के प्रडिलीटी ज्यादा रखता है तो आप लोग कहा लगता है अपने विए को कमेंच सकते हैं जोड़ मैंसन कीजिएगा और जाने से पहले दोस्तों लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूलें ब बने लिए माई चैनल के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में